गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके YouTube channel current GK with revision, myself Rakesh Kumar. आज है ट्वेल्थ जनवरी। सबसे पहले बात करते हैं लास्ट वीडियो के रिवीजन की। सो फर्स्ट क्वेश्चन, नई तटीय अनुसंधान पोत सागर अन्वेषिका का उद्घाटन जो है डॉक्टर हर्षवर्धन जी के द्वारा किया गया। ये जो पोत है बेसिकली एन आई टी ओ जो है उसने एक्सेप्ट की है और इससे पहले उनके पास सिक्स जो पोत है या फिर वेसल्स है ऑलरेडी प्रेजेंट है। इसका यूज जो है बेसिकली रिसर्च के लिए किया जाएगा। ये जो वेसल्स या फिर पोत जो है अराउंड सिक्स थाउजेंड मीटर्स तक वाटर के अंदर तक जा सकती है। फिर बात करते हैं हाल ही में किस केंद्र शासित राज्य या फिर राज्य ने मोबाइल एप्लीकेशन सतर्क नागरिक का शुभारंभ किया। सो जम्मू एंड कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट जनरल है मनोज सिन्हा जी, उनके द्वारा इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है, जिससे कि वहाँ पर जो भी करप्शंस होते हैं उसको कम किया जा सके और करप्शन के विरुद्ध वहाँ पर क्या प्रोसीजर किया जा रहा है, क्या स्टेप्स उठाए जा रहे हैं, वो इस एप्लीकेशन के अंदर देखे जा सकते हैं। फिर बात करते हैं मध्य अफ्रीकी गणराज्य सेंट्रल अफ्रीकी रिपब्लिक के राष्ट्रपति के दोबारा के रूप में दोबारा किसे अपॉइंटेड किया गया। सो राष्ट्रपति के रूप में सो फॉस्टिन अर्चेंग टोडेरा जी जो है उनको दोबारा से राष्ट्रपति के रूप में चुना गया। इससे पहले वो 2016 के अंदर वहाँ पर अपॉइंटेड हुए थे। फिर बात करते हैं जो सेंट्रल अफ्रीकी रिपब्लिकन कंट्री है उसकी जो कैपिटल है वो बेंगुई है और यहाँ पे अफ्रीकन जो फ्रैंक है सी एफ ए नाम से जो चलता है या फिर एक्स एफ ए जो नाम से चलता है वो यहाँ पर इसकी करेंसी चलती है। फिर बात करते हैं वर्ल्ड का सबसे बड़ा जो तैरता हुआ सोलर पावर प्लांट है वो बेसिकली मध्य प्रदेश के नर्मदा रिवर के ओमकेश्वर डैम पर बनाया जा रहा है, जिसकी जो कैपेसिटी है वो 600 मेगावाट की है। फिर बात करते हैं प्रवासी भारतीय दिवस या फिर एनआरआई डे जो है पर्टिकुलर नाइन्थ जनवरी को मनाया जाता है और ये जो डे है पर्टिकुलर महात्मा गांधी जी जब टू थाउजेंड नाइनटीन फिफ्टीन के अंदर जब प्रधान महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया के अंदर लौट कर आए थे तो उन्हीं की याद में ये पर्टिकुलर डे मनाया जाता है। फिर बात करते हैं ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के जो पहले उप महासचिव के रूप में अभिषेक यादव जी को चयन किया गया है और प्रफुल्ल पटेल यहाँ के प्रेसिडेंट बने हुए हैं ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के। फिर बात करते हैं बंधन बैंक ने अभी हाल ही में जो आर्मी है, आर्मी के जवानों के लिए पर्टिकुलर शौर्य वेतन अकाउंट को खोलने की योजना बनाई है, जिसके साथ आर्मी के साथ उन्होंने एक एमओयू पे साइन भी किए हैं। फिर बात करते हैं आईएचएस मार्केट के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 21-22 की भारत की जो जीडीपी दर है वो 8.9% रहने का अनुमान लगाया गया है। फिर बात करते हैं आज के वीडियो के फर्स्ट क्वेश्चन की। प्रतिष्ठित जेजी नेगी युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? सो हिमाचल प्रदेश की डॉक्टर शुभा शर्मा जी को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फिर बात करते हैं इन्होंने को ये जो पुरस्कार है पर्टिकुलर जो हमारे हिमालय का क्षेत्र है, हिमालयन ग्लेशियर के जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को समझने और उनके अहम योगदान के लिए हैदराबाद के अनुसंधान केंद्र में उनको इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। फिर बात करते हैं जो बाकी के ऑप्शन हैं उनकी, जैसे डॉक्टर अमित केशरवानी जी की बात करते हैं तो इनको भी हाल ही में doctor A P J Abdul Kalam scientist award से सम्मानित किया गया। विद्युत मोहन की बात करते हैं तो इनको यंगेस्ट अर्थ जो U N E P earth championship पुरस्कार है उस सम्मान से सम्मानित किया गया। हेमंत कुमार पांडे की बात करते हैं तो इनको Drdo का जो साइंटिस्ट अवार्ड है उस सम्मान से सम्मानित किया गया है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, कौन से राज्य में सबसे अधिक वैनेडियम का उत्पादन होता है? भारत की बात कर रहे हैं। सो जो अरुणाचल प्रदेश है इसके अंदर सबसे ज़्यादा जो है प्रोडक्शन होता है वैनेडियम का। इसी के साथ साथ जो ग्रेफाइट है उसका 30% भी यहीं पूरे भारत का 30% यहीं पर इसका प्रोडक्शन होता है। फिर यहाँ पर बात करते हैं वैनेडियम की, सो एटॉम जो हमारी पीरियडिक टेबल है उसके अंदर एटॉमिक नंबर 23 पर वैनेडियम प्रेजेंट है और इसका जो एटॉमिक वेट है वो अराउंड 51 के आसपास है या फिर 50.942 है और इसी का जो इलेक्ट्रॉनिक्स कॉन्फ़िगरेशन जो है यहाँ पर आपको शो किया गया है। फिर बात करते हैं बाकी के जो ऑप्शंस हैं उनकी, जैसे गोवा की बात करते हैं तो गोवा के अंदर अभी सिक्सटीन जनवरी से फिफ्टी फर्स्ट में जो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है उसका उद्घाटन किया जाएगा। फिर बात करते हैं उड़ीसा की, तो भारत का पहला जो फायर पार्क है उसका उद्घाटन भी यहीं पर किया जाएगा, फिर बनाया जाएगा। और जम्मू एंड कश्मीर की बात करते हैं तो सतर्कता नागरिक मोबाइल एप्लीकेशन जो है लॉन्च किया गया है। सो फिर बात करते हैं अपने अरुणाचल प्रदेश के बारे में। यहाँ पर आपको इंडिया का मैप शो किया गया और ये वाला जो पोर्शन आपको दिखाया गया है अरुणाचल प्रदेश का शो किया गया है। सो अरुणाचल के प्रदेश के साथ इंडिया के डिफरेंट स्टेट जैसे कि असम हुआ और नागालैंड हुआ, इन दो स्टेट की बाउंड्री के साथ टच होती है। इसी के साथ साथ जो इंटरनेशनल बाउंड्री है वो पर्टिकुलर भूटान के साथ इसकी टच होती है, चाइना के साथ इसकी टच होती है और इसी के साथ साथ जो म्यांमार कंट्री है उसकी बाउंड्री भी इसके साथ टच होती है। फिर बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश के बारे में। सो यहाँ की जो कैपिटल है वो ईटानगर है। चीफ मिनिस्टर यहाँ पर पेमा खांडू जी हैं, गवर्नर बी डी मिश्रा, गेम यहाँ का बुद्धू सालगरी का नाम से और एनिमल यहाँ पे मिथुन है। फिर बात करते हैं जो हाईएस्ट पीक है गोरिचन पीक के नाम से जाना जाता है और जो नेशनल पार्क है नामदफा नेशनल पार्क और मोइलिंग नेशनल पार्क यहाँ पर प्रेजेंट है। विधानसभा की बात करते हैं सिक्सटी, लोकसभा की टू और राज्यसभा की वन सीट्स यहाँ पर प्रेजेंट है। फिर अपने बात करते हैं करंट न्यूज ऑफ Arunachal Pradesh के बारे में। सो पूरे ऑल ओवर इंडिया का 30 परसेंट जो ग्रेफाइट है वो यहाँ पर प्रेजेंट है। यहाँ पर एक टाइगर रिजर्व है, पक्के टाइगर रिजर्व, जिसको जो अभी न्यूज़ में रहा था कि जो कोविड -19 का ड्यूरेशन चल रहा है तो उसके अंदर जो फ्रंटियर लाइन पे जो भी यहाँ पे सर्विसमैन है वो काम कर रहे हैं तो उनको एक लाइफ बीमा पॉलिसी भी प्रोवाइड करवाई गई है। सो फिर बात करते हैं भारत की पहली सोल आधारित एकीकृत बहुग्राम जल आपूर्ति जो योजना है वो अरुणाचल प्रदेश के अंदर स्टार्ट की गई, जो कि हमारे जल संसाधन मिनिस्टर गजेंद्र सिंह शेखावत जी के द्वारा स्टार्ट की गई है। फिर बात करते हैं, यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, current GKwithrevision चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो ये बेल आइकन दिया है उसको भी आप प्रेस कीजिए। जैसे ही आप इसको प्रेस करेंगे तो मेरे द्वारा दी गई हर इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। हाल ही में किस देश में यात्री विमान श्रीविजया एयरलाइन प्लान दुर्घटनाग्रस्त हो गया है? सो ये जो है पर्टिकुलर इंडोनेशिया का एक विमान था जिसका नाम बोइंग 737-500 था, वो अभी दुर्घटनाग्रस्त हो गया, जिसके अंदर लगभग 62 जो पैसेंजर थे वो प्रेजेंट थे। ये जो विमान है बेसिकली जकार्ता जो इंडोनेशिया की कैपिटल है, यहाँ के पोंटिनेंक नाम की एक जगह है, वहाँ से ये पर्टिकुलर जो इंडोनेशिया का एक प्रोमिनेंट क्षेत्र है बोरिनो आइसलैंड, वहाँ की जो वेस्ट कालीमंतन नाम की जगह है वहाँ पर ये जा रहा था और लगभग ये 90 मिनट्स का टाइम ड्यूरेशन था। सो रास्ते में ये क्या हो गया, दुर्घटनाग्रस्त हो गया। फिर बात करते हैं बाकी के जो ऑप्शन है उनकी, जैसे ब्राज़ील की अपने बात करते हैं। सो इसके बारे में अपने को बात करते हुए 2 से 4 दिन हो गए, तो आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे कि ब्राज़ील का कौन सा सैटेलाइट है जो कि अभी इसरो के द्वारा फैब 2021 के अंदर लॉन्च किया जाएगा। फिर बात करते हैं यूएसए की। सो यूएसए के द्वारा 2026 के लास्ट तक चंद्रमा की सतह पर एक न्यूक्लियर रिएक्टर बनाने जाने की इनके द्वारा प्लान बनाया गया है। जापान की बात करते हैं तो 2023 तक लकड़ी से बना जो निर्मित सैटेलाइट है उसको इसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा। फिर बात करते हैं इंडोनेशिया के। सो यहाँ पर आपको ये जो मैप दिखाया गया है, ये वाला जो पोर्शन है आपका ऑलमोस्ट ये इंडोनेशिया का है। सो इंडोनेशिया की जो कैपिटल है जकार्ता, यहाँ के प्रेसिडेंट जोको विडोडो जी है, यहाँ की जो करेंसी है वो इंडोनेशियन रूपी आरपी नाम से चलती है। फिर बात करते हैं जो 2022 का जी ट्वेंटी का जो समिट होगा वो इंडोनेशिया के अंदर ही होगा। इससे पहले जो ये समिट होना था इंडिया के अंदर होना था, लेकिन अब इसके अंदर चेंज किया गया और अभी ये इंडोनेशिया के अंदर होगा। 2021 का इटली के अंदर होगा, 2023 का जो है भारत के अंदर होगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में।
अभी हाल ही में डाका मैरथन 2021 का आयोजन किया गया, जिसके जो विजेता रहे वो भारत के बहादुर सिंह जी रहे हैं। और ये तो मेंस कैटेगरी की बात है। फिर यदि वुमेंस कैटेगरी की बात करते हैं तो पुष्पा सिंह जो भंडारी है वो नेपाल की रहने वाली है, ये वुमेंस कैटेगरी के अंदर फर्स्ट पोजीशन पे रही। और इसके अंदर जो खास बात है जिगमेट डोलमा जी की है, जो कि लद्दाख की स्पेशल पुलिस ऑफिसर्स है, वो इस रेस के अंदर जो है फोर्थ पोजीशन इन्होंने सेव किया है। फिर दुती चंद की यदि बात करते हैं तो दुती चंद भारत की एक रेसर है। अब यदि अपने बात करते हैं जो मैराथन है, सो मैराथन जो फुल दौड़ होती है वो अराउंड 42 किलोमीटर्स की होती है और हाफ मैराथन की बात करते हैं तो ये अराउंड 21 किलोमीटर्स की होती है। फिर बात करते हैं ये जो मैराथन का आयोजन किया गया था, यहाँ के जो शेख बंधु थे, बंग बंधु शेख मुजफ्फर रहमान जी, इनको जब 1972 के अंदर ये पाकिस्तान की जेल से जब बांग्लादेश के अंदर लौटे थे तो उन्हीं की याद में पर्टिकुलर ये डे अपने ये जो रेस की गई है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, कोविड -19 वैक्सीन के प्रशासन के लिए एक समिति बनाई गई है, सो उसके अध्यक्ष के रूप में आर एस शर्मा जी को सिलेक्ट किया गया है। आर एस शर्मा जी है ट्राई जो है हमारी ट्राई उस के भूतपूर्व चेयरमैन भी रहे हुए हैं या फिर अध्यक्ष रहे हुए हैं, उनको इस समिति का अध्यक्ष अभी सिलेक्ट किया गया है। फिर बाकी के जो ऑप्शन हैं उनकी बात करते हैं, जैसे संजय कपूर की बात करते हैं तो ये ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के अभी प्रेसिडेंट बने हैं। भरत सिंह चौहान की बात करते हैं तो ये ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के अभी सचिव बने हैं। और अभिषेक यादव की यदि अपनी बात करते हैं तो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के ये पहले उप महासचिव अभी नियुक्त हुए हैं। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, किस संस्था ने स्पेस हीटिंग डिवाइस, जिसको बुखारी नाम से जाना जाता है या फिर हिमतपक भी कहा गया है, इसका निर्माण किसने किया है? सो डीआरडीओ के द्वारा बेसिकली इसका डिजाइन किया गया है। सो डीआरडीओ की यदि फुल फॉर्म की बात करते हैं सो इसका फुल फॉर्म मुझे आप लोग कमेंट्स में बताएंगे कि डीआरडीओ की फुल फॉर्म क्या होती है। फिर यदि इसकी स्टैब्लिशमेंट या फाउंडेशन की बात करते हैं तो 1958 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी। और इसके यदि अपने अभी प्रेजेंट टाइम में जो चेयरमैन है वो जी सतीश रेड्डी जी है, उनके कार्यकाल को भी एक साल तक के लिए बढ़ाया गया है। और उसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली के अंदर प्रेजेंट है। फिर बात करते हैं steel authority of India limited की। सो इसका जो अभी चेयरमैन बनी है वो सोमा मंडल है, जो कि सेल की पहली महिला अध्यक्ष भी बनी है। फिर इसरो की यदि अपने बात करते हैं तो इसरो का जो हेडक्वार्टर बेंगलुरु के अंदर प्रेजेंट है और उसकी जो स्थापना हुई थी फिफ्टीन अगस्त 1969 को हुई थी। फिर अपने बात करते हैं हॉल की, सो एच ए एल हाल के बारे में भी आप लोग मुझे कमेंट्स में बताएंगे कि इसका फुल फॉर्म क्या होता है। इन दोनों का फुल फॉर्म आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, मोदी इंडिया कॉलिंग 2021 शीर्षक पुस्तक का जो विमोचन है वो किसके द्वारा किया गया? सो अध्यक्ष अपने जो गुप्ता जी हैं बीजेपी के प्रेसिडेंट दिल्ली के लिए, उनके द्वारा इस पुस्तक का विमोचन किया गया। और विजय जोली जो कि बीजेपी की एक लीडर है, उनका ये आइडिया था एक पुस्तक बनाने का। इस पुस्तक के अंदर पर्टिकुलर जो हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी हैं उनके द्वारा जो भी 107 ओवरसीज या फिर बाईलेटरल जो विजिट्स किए गए थे उन सभी का फ़ोटो जो है उनका एक कलेक्शन किया गया है। और ये जो बुक है पर्टिकुलर 450 पेजेस की है, जिसके अंदर और थाउजेंड्स ऑफ फोटोज़ का ये कलेक्शंस है। फिर बात करते हैं बाकी के जो ऑप्शंस हैं उनके, जैसे अल्फ्रेडो कोवेलिक की बात करते हैं, ये इटली के एक राइटर है और उनके द्वारा वाहनन मास्टर क्लासेस नाम से एक पुस्तक लिखी गई जो कि भगवान गणेश के ऊपर लिखी गई है। आर गिरिधरन जी की यदि बात करते हैं तो ये आरबीआई के एक चेयर पर एक ऑफिसर है और उनके द्वारा ओवर नोज नाम से एक नॉवेल अभी लिखा गया था। फिर बात यदि करते हैं आर कौशिक की, सो इनके द्वारा अभी हाल ही में India 71 year test the journey of triumph in Australia नाम से एक पुस्तक लिखी गई। आर कौशिक जो है पर्टिकुलर एक सीनियर क्रिकेट अपने जर्नलिस्ट है और इस पुस्तक के अंदर पर्टिकुलर भारत के जो पिछले ट्वेल्व टेस्ट थे उनके बारे में बताया गया है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अभी हाल ही में ट्वेंटी सिक्स्थ में या छब्बीसवें कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का जो उद्घाटन है वो वहाँ के मुख्यमंत्री, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। और इसके अंदर पर्टिकुलर जो पश्चिम बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर है शाहरुख खान, वो भी इस टाइम यहाँ पर प्रेजेंट थे, वर्चुअली पर्टिकुलर ये प्रेजेंट थे। फिर बात करते हैं नरेंद्र मोदी जी की, सो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अभी Bengaluru Kochi gas line pipe है जो उसका उद्घाटन किया गया जो कि 450 किलोमीटर्स लंबी है। इसी के साथ साथ यदि अपने डॉक्टर हर्षवर्धन जी की बात करते हैं जो कि हमारे देश के अर्थ साइंस मिनिस्टर और हेल्थ मिनिस्टर है, उनके द्वारा अभी हाल ही में एक सागरिका अन्वेषण का उद्घाटन किया गया था जो कि एक रिसर्च पोत है। फिर बात करते हैं लास्ट वीडियोज़ के रिवीजन की। सो सिक्किम उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में जितेंद्र कुमार महेश्वरी जी को भी सिलेक्ट किया गया है। कर्नाटका राज्य के द्वारा पर्टिकुलर कृषि संजीवनी वैन का शुभारंभ किया गया जो कि अराउंड फोर्टी वैन्स का हरी झंडी यहाँ के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा जी के द्वारा दिखाई गई है। फिर बात करते हैं हेनली पासपोर्ट सूचकांक में जो जापान कंट्री है वो सबसे पावरफुल कंट्री रहा पूरे वर्ल्ड के अंदर। एजुकॉन 2020 जो एक अखंड सम्मेलन है इसका उद्घाटन रमेश पोखरियाल जी के द्वारा किया गया। अमेरिकी सेना के मुख्य सूचना अधिकारी के रूप में पहली बार डॉक्टर राज अय्यर जो कि भारतीय अमेरिकी मूल के हैं उनको सिलेक्ट किया गया है। राइट अंडर ओवर नोज नाम से जो शीर्षक नोवेल पुस्तक है वो आर गिरिधरन जी के द्वारा लिखी गई। नेशनल स्टैटिक ऑफिस के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए जो भारत की जीडीपी है वो माइनस सेवन पॉइंट सेवन परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया है। फिर बात करते हैं पंजाब के मुख्यमंत्री ने कौन सी कल्याणकारी योजनाएं स्टार्ट की। सो Dhiyan Di Lohri, Bashera programme, cricket kit for youth, smart power meters project और ई दाखिल नाम से ये कुछ कल्याणकारी योजनाएं यहाँ पर स्टार्ट की गई है। फिर बात करते हैं किस संस्था ने प्रतिष्ठित स्थिरता C W I I T C पुरस्कार जीता, एन टी पी सी के द्वारा पर्टिकुलर ये अवार्ड जीता गया है। फिर बात करें फ्रूट्स नाम का एक पोर्टल जो है कर्नाटका राज्य के द्वारा स्टार्ट किया गया, जिसका full form farmer registration and unified beneficiary information system है। फिर बात करते हैं जो डी टी एच का क्षेत्र है, डायरेक्ट टू होम सर्विस, उसके अंदर हंड्रेड परसेंट एफ डी I को भी कैबिनेट के द्वारा मंजूरी प्रोवाइड करवाई गई है। फिर बात करते हैं माधव भंडारी के द्वारा अयोध्या नाम से एक पुस्तक लिखी गई, जिसका विमोचन जो है महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के द्वारा किया गया है। फिर बात करते हैं Kamala Devi Chattopadhyay new India foundation book prize जो है पर्टिकुलर अमित आहूजा और जयराम राम रमेश जी जो कि हमारे पूर्व केंद्रीय मंत्री है, उन, उन्होंने इस पुस्तक को विजेता रहे हैं। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस 24 दिसंबर को मनाया जाता है। बड़ौदा मिलिट्री सैलरी पैकेज जो है पर्टिकुलर बैंक ऑफ बड़ौदा के द्वारा किया गया। और ओह मिजोरम नाम से एक जो पुस्तक है वेंकैया नायडू ने इसका पुस्तक का विमोचन किया गया। और मिजोरम के जो राज्यपाल है पिल्लई जी, उनके द्वारा पर्टिकुलर इस पुस्तक को लिखा गया है। सो ये था आज का वीडियो। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, current GK with revision channel को सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन दिया है उसको भी आप प्रेस कीजिए। फिर यहाँ पे फोटो ऑफ द कैंडिडेट की जगह उस पर्सन का फोटो पब्लिश किया जाएगा जो कि आज के वीडियो के अंदर जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका आंसर मुझे कमेंट्स में देगा। फिर बात करते हैं ये जो आपको यहाँ पे एक टेबल दिखाई गई है आज के क्वेश्चंस के आंसर्स की है। At the last thanks for watching, thank you, thank you so much.